इंडिपेंडेंस डे पे नए बैचेस के साथ आ रहे हैं हम, लेट कमर्स बैच, और उसकी कीमत सिर्फ और सिर्फ 425 है और ये पूरे कोर्स का प्राइस है। जो भी लेट कमर्स है वो इस बैच के अंदर एनरोल करवा सकते हैं और इस बैच के अंदर आपको सारी चीजें कराई जाएगी। अब पेपर में 63% एग्जाम को पास करना पड़ेगा, तो don't waste your time. Hello everyone, कैसे हैं आप? काफी टाइम बाद मैं वीडियो बना रहा हूं। क्लासेस की तो डल रही थी, लेकिन इंफॉर्मेशन से रिलेटेड काफ़ी टाइम के बाद। तो आज हम जो डिस्कस करेंगे वीडियो पे, सबसे पहले ये BCom Semester 3 के लिए है, और दूसरी चीज़ के अब पास होने का जो क्राइटेरिया आपका चेंज हुआ है, उस पास होने के क्राइटेरिया के लिए क्या मतलब कंडीशंस हैं जो DU के, DU ने इस बार अप्लाई करना है, उसकी भी हम बात करेंगे। बहुत बच्चों को नहीं पता होगा कि पास होने का पहले 50% एग्जाम पास होना होता था, अब उसको बढ़ा के 63 एग्जाम कर दिए गए हैं, जो कि कहीं ना कहीं टफ हो चुका है। तो आप सभी के, चाहे स्टूडेंट BCom प्रोग्राम का हो चाहे BCom ऑनर्स का हो, स्पेशली दिल्ली यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट के लिए है। तो BCom प्रोग्राम और ऑनर्स में पहले तो मैं सब्जेक्ट्स बता दूं, हालांकि 7 सब्जेक्ट्स हैं आपके, लेकिन जो कोर सब्जेक्ट हैं आपके, ये आपके कोर सब्जेक्ट होने वाले हैं। ये प्रोग्राम के अंदर है और ये ऑनर्स के अंदर आपके कोर सब्जेक्ट हैं, ठीक है। सर प्रोग्राम के कोर सब्जेक्ट्स की अगर हम बात करें तो फाइनेंशियल मैनेजमेंट कॉमन है ऑनर्स में और इसमें भी, एंड बिजनेस स्टैट्स, और उस साइड हमारा बिजनेस मैथ्स है, बस ये चेंज आया। और पीओएम का मतलब है प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग। आप सभी स्टूडेंट के कॉलेजेस ओपन हो गए होंगे। sol वाले बच्चों को ज़्यादा जानकारी नहीं पता चलती, तो वो अगर बच्चे देखें ये वीडियो तो आप अलर्ट रहिए, क्योंकि अब थोड़ा सा मुश्किल बढ़ने वाला है आपका, क्योंकि अभी जो केसेस जेई नीट का हुआ था उससे एग्जाम आपका एग्जाम के ऊपर, क्योंकि वहां पे भी बहुत सारी चीज़ें दिक्कतें आई, गवर्नमेंट के आ, अंदर भी आई वो चीज़ें, तो DU का भी रिजल्ट अब उसी के हिसाब से थोड़ा सा मेरा जो एक्सपेक्टेशन है कि थोड़ा बहुत वो अलर्ट रहेंगे और जो रिजल्ट एक्यूरेट निकालेंगे वो। अब सर ये 3 सब्जेक्ट आपके कोर हैं, बाकी के सब्जेक्ट्स जो हैं आपके इसके साथ 4 सब्जेक्ट वो ऑप्शनल है। उन 4 सब्जेक्ट्स को मैं एक्सप्लेन इसलिए हर बार नहीं करता क्योंकि हर कॉलेज में अलग-अलग दिए जाते हैं, तो वो 4 सब्जेक्ट आपके रहेंगे ऑप्शनल, वो कॉलेज के ऊपर डिपेंड्स करने वाले। 3 कोर तो हर बच्चे के पास है, तो हम इसकी बात कर रहे हैं। सर ये सब्जेक्ट आपको पढ़ना है, पेपर आपका जैसे आता था वही पैटर्न पे पेपर आएगा, लेकिन इस बार फाइनेंशियल मैनेजमेंट थोड़ा सा आपको परेशान कर सकता है अगर आप नहीं पढ़ोगे। बिजनेस स्टैट्स बहुत बड़ा सब्जेक्ट है, हाँ प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग थ्योरेटिकल है जिसे आप पढ़ के इजीली कर सकते हो।
सेम फाइनेंशियल बिजनेस मैथ्स, अब देखो बिजनेस मैथ्स, कुछ बच्चों के माइंड में एक कंफ्यूजन रहता है, सर हमारे पास ट्वेल्थ में मैथ्स नहीं था तो क्या हमें भी बिजनेस मैथ्स का देना पड़ेगा पेपर? जी हाँ, मैटर नहीं है कि आपने इलेवेंथ और ट्वेल्थ में विद मैथ्स थे या विदाउट मैथ्स थे, आपके कॉलेज के अंदर जो सब्जेक्ट्स हैं उसको पढ़ना पड़ेगा। आपने मेरे हिसाब से आप में से बहुत सारे बच्चे होंगे जिनके पास इलेवेंथ ट्वेल्थ में हिंदी नहीं थी, लेकिन उन्होंने कितनी बार हिंदी पढ़ ली होगी अब तक। इससे तो क्लियरिटी मिल गया होगा कि कॉलेज का सारा सिनेरियो अलग होता है, और वैसे भी आपको एक साल से ऊपर हो चुका है कॉलेज में, तो आप मेरे हिसाब से बहुत सारी बातें आपको जानकारी होंगी। अब मैं इसके बुक की बात करूं सर, इसका बुक भी मार्केट में आ चुका है, that is RP Rastogi. Book का नाम है आरपी रस्तोगी। प्रोग्राम के अंदर सुल्तान चंद राइटर, मैं पब्लिशर की बात कर रहा हूं, सुल्तान चंद, आरपी रस्तोगी, ठीक है। बिजनेस स्टैट्स की बुक के नाम है जेके ठुकराल, और प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग का बहुत सारे रेफरेंसेस के बुक्स अवेलेबल है मार्केट के अंदर, आ, जिसमें से आपका टेक्समैन का भी कुछ बुक्स है और अदर अदर राइटर्स के हैं। फाइनेंशियल मैनेजमेंट का यहाँ पे थोड़ा फर्क है, ध्यान देना ऑनर्स वाले बच्चे स्पेशली। आपका भी आरपी रस्तोगी है, लेकिन आपके बुक को बनाने की रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है ना वो दूसरे पब्लिशर लेते हैं। पब्लिशर का नाम है टेक्समैन, टेक्समैन, ठीक है ना। तो जब भी ऑनर्स वाले बच्चे लेने जाए तो उनको बोलना है आरपी रस्तोगी दो टेक्समैन का, और जब प्रोग्राम वाले लेने जाए तो वैसे तो प्रोग्राम बोलोगे तो वही देंगे, लेकिन कई बार दुकान में कंफ्यूजन हो जाती है, वो कोई भी देते बच्चा ले आता है, तो उसके हिसाब से चलना है। बिजनेस मैथ्स की बात करें तो जेके ठुकराल और principle of marketing same writer का रहने वाला है। ये आपके बुक्स ऑथर के नाम है, और मैं पढ़ने का सही तरीका बुक्स ही होता है और हार्ड कॉपी होता है, पीडीएफ का कोई चक्कर नहीं होना चाहिए, तो आप बुक्स से ही पढ़िएगा शुरू से लेके एंड तक। ये मेरी आप सभी बच्चों को एक एडवाइस समझ लीजिए, चाहे जो मर्जी समझ लीजिए, रिक्वेस्ट समझ लीजिए कि बिना बुक के पढ़ेंगे मार्क्स नहीं आएंगे। अब चलिए हम बात करते हैं, ये तो हो गई बुक की बात, अब हम बात करते हैं कि आपके एग्जाम में किस तरीके से 63% लाना बहुत जरूरी हो गया पासिंग मार्क्स के लिए। तो उसके ऊपर अगर मैं डिस्कस करूं तो देखिए, आपके एग्जाम की अगर बात करें तो जैसे कि एक साल में फर्स्ट ईयर में आपने टोटल 14 पेपर दिए हैं, जिसके अंदर फर्स्ट ईयर के अंदर आपका Semester हुआ है 1 और फिर हुआ है आपका Semester 2। जब आप ये दोनों Semester को पास कर लेंगे तब आप चले जाएंगे, that is आपका होगा सेकंड ईयर।
इसके अंदर आपका आएगा Semester 3 जो कि आप अब पढ़ेंगे, और एक आएगा Semester 4। अब जैसे ही ये दोनों पेपर पास करेंगे चले जाएंगे थर्ड ईयर में, और थर्ड ईयर में आपका हो जाएगा Semester 5 और Semester 6। हर पेपर में क्राइटेरिया रखा हुआ है इन्होंने कि भाई हम आपसे जो है पेपर 7 पेपर पूछेंगे। तो 7 पेपर की अगर बात करें, 2 3 4 5 6 7, ये 7 एग्जाम है जो आपसे पूछे जाते हैं। अब Semester 1 में आपने फाइनेंशियल अकाउंट पढ़ा होगा, आपने बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन मैनेजमेंट पढ़ा होगा या मैनेजमेंट अकाउंट पढ़ा होगा, इसके साथ साथ आपने बिजनेस लॉ पढ़े होंगे और बहुत सारे सब्जेक्ट्स पढ़े होंगे। तो पहले क्या था कि ये आपके जैसे 7 पेपर यहाँ हो गए और वही 7 पेपर आपके यहाँ हो गए। मैं पेपर के नाम नहीं लिख रहा, समझ लीजिए आपके 7 पेपर हैं। तो पहले क्या था, आपके टोटल पेपर देखा जाए तो टोटल पेपर करेंगे तो इन दोनों एक साल के अंदर आपको टोटल कितने एग्जाम देने होते थे, 14 एग्जाम देने होते थे, है ना। आपको देने होते थे कितने एग्जाम, 14 एग्जाम, जिसमें से DU का क्राइटेरिया कोविड में था कि भैया तुम पेपर में दो बैठो चाहे मत बैठो, हम आपको नेक्स्ट ईयर प्रमोट कर देंगे। उसके बाद जैसे कोविड का इंपैक्ट खत्म हुआ तो फिर DU ने बोला कि आपको कम से कम कोई भी इसमें से 7 पेपर पास करने हैं तब आपको इस सेकंड ईयर में प्रमोट करेंगे, कोई भी 7 पेपर, यानी 14 आउट ऑफ आपको टोटल 7 एग्जाम पास करना है। हो सकता था हम इसमें से 2 एग्जाम पास करें और इसमें से हम 5 एग्जाम पास करें। हो सकता था कि हमने Semester 2 दिया ही नहीं पेपर, Semester 1 में सब में पास है और ये सातों एग्जाम पास है तो हम प्रमोट हो जाएंगे। कहाँ हो जाएंगे सर? अगर आप ये पूरे पेपर पास कर लेते हो तो आप जो हो इजीली प्रमोट हो जाओगे सर। पहले की क्राइटेरिया बता रहा हूं, अगर आपने ये पूरे 7 पेपर कर लिए तब भी आप सेकंड ईयर में प्रमोट हो जाओगे, ये 7 कर लिए तब भी प्रमोट हो जाओगे, और सारे कर लिए तो प्रमोट हो ही जाओगे। अब DU ने बोला कि भैया पहले हमारा एग्जाम का क्राइटेरिया इसमें 50% था, लेकिन ग्रेड सिस्टम के अंदर कुछ के अंदर ग्रेडिंग का सिस्टम अलग था, ग्रेडिंग, तो DU ने बोला कि अब आपको इसमें 63% एग्जाम पास करने होंगे। तो सर अगर 63% एग्जाम की मैं बात करूं, मोटा मोटा मैं एक आइडिया ले लूं क्योंकि ग्रेड के अकॉर्डिंग समझाना बहुत लंबी वीडियो बन जाएगी, तो आप 14 के ऊपर 63% निकालें तो 8 पॉइंट, यानी लगभग लगभग पहले जो 7 पेपर का क्राइटेरिया था वो आपको 9 एग्जाम पास करने पड़ेंगे। 9 भी हो सकते हैं और 10 भी हो सकते हैं, वो ग्रेड के अकॉर्डिंग रहेगा। तो यानी 9 एग्जाम पास करने के लिए ये पेपर तो पास ही करने हैं और इसमें से 9, अगर आप 8 एग्जाम पास करते हो, मान लेते हैं फर्स्ट Semester का सारा क्लियर है, इसमें आप किसी वजह से पेपर नहीं दे पाए किसी भी रीजन की वजह से, चाहे आपका सीए का एग्जाम क्लैश हो गया तो आपने Semester 1 पास कर लिया, तो आपको सेकेंड ईयर में प्रमोट नहीं किया जाएगा, आपको फेल ही माना जाएगा और आपको दोबारा से फर्स्ट ईयर के ये सारे एग्जाम जो पास भी कर लिए थे वो दोबारा देने पड़ेंगे।
अब मान लेते हैं कि आपने ये सारे पेपर पास कर लिए, इसमें से आपने कोई भी तीन चार पेपर पास कर लिए, तो टोटल मिला के मेरा उनका कहना है कि आपको नौ पेपर आ, आपको इसमें से पास करोगे दोनों को मिला के, तब आप प्रमोट कहाँ पे हो जाओगे, आप हो जाओगे सेकेंड ईयर में। तो एक टफ चैलेंज हो गया, क्योंकि सात फिफ्टी परसेंट का एरिया थोड़ा सा इजी हो जाता था। अब पेपर भी आने वाले समय में टफ है, पीछे बच्चे जो Semester वन के अंदर होते हैं बहुत सारी जैसे कॉर्पोरेट अकाउंट या कंपनी लॉ, बहुत सारे सब्जेक्ट आप लोगों ने क्या करा लास्ट टाइम पे तैयारी करी थी, और बहुत बच्चे तो शुरू से अच्छे से तैयारी कर रहे थे। तो ये पासिंग क्राइटेरिया है, होपफुली मैं समझा पाया हूंगा। तो मैं इसलिए कहना चाह रहा था कि भैया अब आप इसको पढ़िए, क्योंकि अब वो वाला काम नहीं चलेगा कि यार पेपर दिया तो ठीक, नहीं दिया तो पास हो जाएंगे। अब DU ने सोच रखा है कि बच्चों को हम फेल कर देंगे और फेल करके जो पेपर पास आउट था उसको उसी में रखेंगे, उसे हम नेक्स्ट ईयर प्रमोट ही नहीं करेंगे। पहले ये था फेल का मतलब है आपको जीरो से पेपर देना है, और ईआर का मतलब है जिस पेपर में फेल हुए हो सिर्फ उसी पेपर को देना है। ये DU का, DU का जो प्रपोजल है वो सेंशन सारी चीजें हो चुका है, इस बार से एप्लीकेबल भी हो जाएगा। सर बुक्स के नाम भी पता चल गए ये भी, तो होपफुली आप सभी स्टूडेंट को पता चल गया होगा कि पढ़ना है और टाइम बहुत आपका निकल चुका है। आपके पास अगस्त का भी मान लो महीना गया, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर से पेपर है, सिर्फ थ्री मंथ है। इस बात का ध्यान रखिएगा, तीन महीने यानी नब्बे दिन है। तो बहुत सारे बच्चों का डिमांड भी था सर कैसे करें नहीं करें, तो पैनिक क्रिएट नहीं होना, आपको एक अपने मन में एक अपने आप में स्ट्रेटेजी बनाना है कि हमें पढ़ना कैसे है और कितने मार्क्स स्कोर करने हैं और आगे हमारा इससे रिलेटेड फ्यूचर प्लानिंग क्या होने वाला है, वो सारी चीजें आपको दिमाग में लेके चलना है, तब जाके आपके दिक्कत नहीं होगी। अगर आप पैनिक करोगे तो फिर दिक्कत ही है। बहुत सारे बच्चों का था सर बैचेस का भी एक बार मैं बता दूं कि बहुत सारे स्टूडेंट का कहना था कि सर पुराने बैचेस मेरे चल रहे हैं, एफएम के अंदर लगभग लगभग काफी चैप्टर हो चुका है और सेम ऐसे बिजनेस स्टैट्स मैथ्स में चैप्टर्स हो चुके हैं, लेकिन उसको काफी स्लो चला रहे थे हम। तो बच्चे के लिए जो अभी लेट हो गए थे, जो कॉलेज ज्वाइन नहीं कर पाए थे, उनके लिए स्पेशली जो लेट हो गए थे, तो एक हमने न्यू बैच लॉन्च किया है। इंडिपेंडेंस डे भी आ रहा है आपका, और एक न्यू बैच हम लॉन्च करने जा रहे हैं। जितने लेट कमर्स हैं, जो बच्चे लेट हो गए थे, अब मैं ये नहीं पूछूंगा इफ बट के क्यों लेट हुए नहीं हुए, जो भी लेट कमर्स हैं वो इस बैच के अंदर एनरोल करवा सकते हैं और इस बैच के अंदर आपको सारी चीजें कराई जाएगी। सर क्या क्या रहेगा इस बैच के अंदर? सर इस बैच के अंदर आपके लाइव क्लासेस रहेंगी और आ, कल आज क्या है एमडब्ल्यूएफ, आज एक आ, मतलब कि न्यू चैप्टर भी स्टार्ट हो जाएगा और लाइव क्लास के बाद वही सारा का सारा रहेगा, डाउट सेशन रहेगा और डाउट के बाद आपका जो भी रिकॉर्डेड वीडियो होती है वो रिकॉर्डेड मिल जाएगा। फीस को लेके काफी बच्चे बोल रहे थे सर डिस्काउंट आएगा तो करेंगे डिस्काउंट। मैंने कहा डिस्काउंट का देखो पॉसिबिलिटी अब नहीं बन पा रहा है, लेकिन फिर भी मैंने कोशिश करा है। वैसे तो अभी छह सौ पचास रुपए का कोर्स था, इसको मैंने मैक्सिमम मैक्सिमम डिस्काउंट कर दिया है और ये आपको अब चार सौ पच्चीस रुपए का ये कोर्स मिल जाएगा। इसके साथ थोड़े से इंटरनेट चार पांच रुपए जुड़ जाते हैं, चार सौ पच्चीस रुपए का आपको कोर्स ये मिलेगा। कौन सा सर चार सौ पच्चीस रुपए का? इसमें से कोई भी कोर्स ले सकते हो। प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग अभी हम नहीं करवा रहे हैं, दो सब्जेक्ट्स हैं, इन दोनों सब्जेक्ट्स के लाइव क्लासेस के मिल जाएंगे। और रेगुलर कॉलेज वालों के लिए साथ के साथ प्री रिकॉर्डेड सारे लेक्चर्स, मतलब प्री रिकॉर्डेड, अगर किसी का इंटरनल आ रहा है तो वो पहले से ही कोई चैप्टर कर सकता है, साथ के साथ टेन ईयर के सारी पहले से वीडियो रिकॉर्डेड होके मिल जाएगी। टेन ईयर पंद्रह अगस्त के बाद सारे के सारे मार्केट में आ जाएंगे। तो होपफुली आप इन बात को समझ पाए होंगे। आपको समय बर्बाद नहीं करना है। आपको मैं क्लियर बता दूं कि आप सोचोगे कि सर आ, बाद में पढ़ लेंगे, ऐसे कर लेंगे, वैसे कर लेंगे, और बहुत सारे बच्चे ऐसे भी हैं यूट्यूब पे, तो यूट्यूब पे देखो क्लासेस आ रही हैं, लेकिन जैसे जैसे शेड्यूल होता है वो यूट्यूब पे क्लासेस अपलोड होती रहती है। तो आपको यूट्यूब पे अगर पढ़ रहे हैं तो आपको रेगुलरली यूट्यूब पे अपडेट रहना पड़ेगा। और अगर आप क्लासेस में आते हैं तो उसके अंदर आपका जो टाइम टेबल है उसके अकॉर्डिंग शेड्यूल में क्लासेस हो जाती हैं आपकी। तो होपफुली समझ में आया होगा। Don't waste your time. अब पेपर में 63% भी पास होने के लिए लाना पड़ेगा, 63% एग्जाम को पास करना पड़ेगा, और साथ के साथ इंडिपेंडेंस डे पे आप नए बैचेस के साथ आ रहे हैं हम, लेट कमर्स बैच, और उसकी कीमत सिर्फ और सिर्फ 425 है और ये पूरे कोर्स का प्राइस है। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, आप समय बर्बाद ना करें। Thank you so much.